Hello students, welcome to Tet and CTET Cracker channel. Today in this video we shall solve some question of N C E R T class ninth exercise one point three. Question number is one. Write the following in the decimal form and say what kind of the decimal expansion each has. Right? तो देखिए इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं और बहुत ही इजी वे में हम करेंगे, राइट। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है thirty six upon hundred, right, और हमें इसका बताना है कि डेसिमल एक्सपेंशन इसका किस टाइप का है, किस काइंड का है, राइट। तो देखिए पहले हम इसको डिवीजन देंगे, थर्टी सिक्स में डिवाइड करेंगे हंड्रेड से, राइट। तो ये डिवाइड नहीं लगेगा तो हम क्या करेंगे, डेसिमल लेंगे, ठीक है। डेसिमल के बदले हम जीरो पुट करते हैं, राइट। थ्री टाइम लगेगा ये थ्री हंड्रेड, ये सिक्सटी बचा, फिर ये इसको डेसिमल हम लगा दिए हैं तो ऑलरेडी हम जीरो ले सकते हैं। सिक्स हंड्रेड हो गया है तो ये सिक्स टाइम ये लग गया सिक्स हंड्रेड, राइट। ये पूरे के पूरे कट गया। अब हमारा जो डेसिमल एक्सपेंशन है वो क्या है, वो टर्मिनेटिंग है। टर्मिनेटिंग कब कहेंगे, जब इसकी जो डिवीजन है वो पूरा के पूरा जो रिमाइंडर है वो जीरो आ जाता है। That means जो डिवीजन है वो पूरा लगता है, ठीक है। तो या तो फिर आप इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं कि इसका जो रिमाइंडर है वो जीरो अगर रहेगा तो हम कह सकते हैं कि इसका जो डेसिमल एक्सपेंशन है वो टर्मिनेटिंग है, राइट स्टूडेंट्स। तो हम लिख सकते हैं terminating, terminating, right students. Next question second क्या है, देखिए सेकेंड क्वेश्चन है वन अपॉन इलेवन। सेम हम जो प्रोसेसिंग वन क्वेश्चन में लागू किए थे वही हम यहाँ भी करेंगे। तो इलेवन से वन में डिवीजन देंगे तो नहीं लगेगा, डेसिमल कंसीडर करेंगे और डेसिमल के बदले हम यहाँ जीरो पुट करते हैं। फिर भी ये डिवीजन नहीं ले रहा तो उसके लिए हम जीरो यहाँ लगाएंगे। अब ये हमारा हंड्रेड हो गया, राइट। तो हंड्रेड हो गया, कितने टाइम हम लगाएंगे तो नाइन टाइम, नाइन्टी नाइन। अब हमारे पास वन आ रहा, फिर हम जीरो लेंगे और फिर जीरो नहीं लग रहा उसके लिए जीरो, और फिर नाइन टाइम हमें लगाएंगे और फिर उसी तरह से ये जो नंबर है हमें बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं, यहाँ से हमें पता चल गया कि पहले में हमें वन था और फिर जो रिमाइंडर है वो हमारा क्या है, वन ही बच रहा है, ठीक है। तो वन बच रहा इसलिए हम फिर डेसिमल के बदले जीरो और नहीं लगेगा उसके बदले हम जीरो, that means यहाँ वन हंड्रेड हो जाएगा। तो फिर यही चीज बार बार रिपीट होते रहेगा, राइट। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, जीरो डेसिमल zero nine पे रेकरिंग, राइट। जब ये नंबर क्या हो रहा, रिपीट हो रहा, ठीक है, तो हम लिख सकते हैं non terminating, non terminating repeating, repeating, right. Second हमारा किस टाइप का डेसिमल एक्सपेंशन आया, तो non terminating and repeating, right students. Next question हमारा है थर्ड नंबर। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, थर्ड नंबर कह रहा four whole one by eight. तो इसको पहले हम फ्रैक्शन फॉर्म में कर लेंगे, तो देखिए क्या हो जाएगा, थर्टी टू और प्लस वन करेंगे तो thirty three upon eight, right. अब डिवीजन देंगे, इसको मैं पहले इरेज कर लेती हूँ। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड मैं यहाँ सॉल्व कर रही हूँ, राइट। आप लोग ध्यान से इसको देखिएगा। तो देखिए इसको फ्रैक्शन फॉर्म में करेंगे तो thirty three upon eight, right. अब देखिए इसको हम डिवीजन देंगे, एट से डिवीजन देना है थर्टी थ्री में, कितने टाइम लगेगा, four time, thirty two, three में थ्री ये चला जाएगा कैंसिल, और ये टू थ्री में टू सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वन, राइट। अब नहीं लगेगा, इसके लिए हम डेसिमल लेंगे। अब देखिए यहाँ हम जीरो लेंगे और कितने टाइम, वन टाइम लगेगा, एट आ गया। फिर एट टेन में एट को सब्ट्रैक्ट करेंगे, हमारा रिमाइंडर जो है वो टू आएगा, राइट। तो टू आएगा तो हम फिर जीरो इसमें पुट करेंगे, क्योंकि मैंने डेसिमल कंसीडर किया है, तो यहाँ पर जब तक नहीं करता है जीरो हम कंसीडर कर सकते हैं। अब कितने टाइम ये टू टाइम सिक्सटीन सब्ट्रैक्ट करेंगे, फोर बचेगा, फिर हम जीरो पुट करेंगे और ये फाइव टाइम कट जाएगा, राइट स्टूडेंट्स। अब हमारा जो रिमाइंडर है वो क्या है, जीरो है। जब हमारा रिमाइंडर जीरो आता है तो उस टाइप का किस काइंड का आता है एक्सपेंशन डेसिमल, तो एक्सपेंशन डेसिमल जो है इसका टर्मिनेटिंग होगा, right, terminating terminating decimal expansion, right students. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ। इसको मैं इरेज कर देती हूँ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ हमारा है three upon thirteen, right. Three upon thirteen में हम पहला डिवीजन देंगे थर्टीन से थ्री में, नहीं लगेगा तो हम डेसिमल लेंगे और डेसिमल के बदले यहाँ जीरो पुट करते हैं, तो two time twenty six, right students. अब देखिए इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर, यहाँ zero three time thirty nine, अब ये वन और जीरो, फिर यहाँ जीरो कंसीडर करेंगे और नहीं लग रहा है इसके लिए फिर जीरो हम देंगे। तो ये हमारा वन हंड्रेड हो गया। वन हंड्रेड में कितने टाइम, ये सेवन टाइम लगेगा, सब्ट्रैक्ट करेंगे नाइन आएगा, right. Six time seventy eight two one, right. Zero फिर हम पुट करेंगे, नाइन टाइम थ्री कट गया और ये हमारा जीरो। तो फिर ये क्या हो जाएगा, देखिए अब ये नंबर जो है रिपीट होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ भी हमारा थर्टी था और यहाँ भी हमारा थर्टी आ रहा है, रिमाइंडर हमारा थर्टी हो गया। इसका मतलब अब ये जो नंबर है फिर ये रिपीट होगा, राइट। तो हम इसका जो डेसिमल एक्सपेंशन है हम इसको लिख सकते हैं non terminating non terminating non terminating repeating repeating, right. अब रिपीट जब हो रहा है तो इस पे हम रैकरिंग लगा देंगे। देखिए zero decimal two three zero four six nine, right, ये रैकरिंग लगा देंगे। इसका मतलब है कि ये जो डिजिट है ये बार बार रिपीट होते रहेगा, राइट स्टूडेंट्स। I hope ये जो क्वेश्चन है आपको ठीक से समझ में आ रहा होगा। अब हम लोग सॉल्व करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर जो है वन का फिफ्थ। तो देखिए वन का फिफ्थ नंबर क्या है। Fifth number question is two upon eleven, right. इसका फाइंड आउट करना है डेसिमल एक्सपेंशन। तो देखिए इसको हम डिवीजन देंगे, इलेवन से टू में नहीं लगेगा तो हम डेसिमल कंसीडर करेंगे और डेसिमल के लिए यहाँ जीरो पुट करते हैं, राइट। ये वन टाइम लगेगा, नाइन, फिर zero, eight time eighty eight, two. अब ये फिर टू हमारा रिमाइंडर आ गया, तो हम यहाँ से पता कर सकते हैं कि ये हमारा जो टू है और डेसिमल रहने के कारण हम यहाँ जीरो पुट करेंगे, तो ये जो नंबर है बार बार रिपीट होते रहेगा, ठीक है। तो हम इसको बस यहाँ तक ही डिवीजन देंगे और क्या लिख देंगे कि ये जो क्वेश्चन है इसका डेसिमल एक्सपेंशन किस काइंड का है, किस टाइप का है। तो ये हमारा है non terminating repeating, right. Non terminating है और रिपीटिंग है, तो ये रिपीट होगा, इसके लिए हम क्या कर देंगे, जीरो डेसिमल वन एटीन पे रैकरिंग देंगे, क्योंकि यही जो डिजिट है बार बार ये रिपीट होते रहेगा, राइट स्टूडेंट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है वन का सिक्स, देखिए उसको भी सॉल्व करते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही इजी है, आप एक बार अगर वीडियो ध्यान से देख लेंगे तो आपको मैं गारंटी देती हूँ कि आपको पूरा का पूरा वीडियो समझ में आएगा, ठीक है। तो देखिए सिक्स नंबर क्वेश्चन है three hundred twenty nine upon four hundred, right students. अब हमें डिवीजन देना है फोर हंड्रेड से थ्री हंड्रेड ट्वेंटी नाइन में, राइट। ये नहीं लगेगा तो हम डेसिमल कंसीडर करते हैं, और डेसिमल जब कंसीडर करते हैं तो यहाँ जीरो पुट करते हैं, राइट। अब हमारे पास हो गया है three thousand two hundred ninety, right. ये फोर टाइम हम लगाएंगे, देखिए फोर टाइम नहीं एट टाइम लगाएंगे, क्योंकि फोर टाइम अगर लगाते हैं तो बहुत कम आता है, ठीक है। तो एट टाइम ये लग जा रहा है, देखिए नाइन्टी, फिर हम जीरो कंसीडर करेंगे और टू टाइम लगाएंगे एट हंड्रेड, फिर ये हम टू टाइम लगाएंगे eight hundred, two hundred remainder बचा, और फिर डेसिमल रहने के कारण हम जीरो कंसीडर करेंगे और ये फाइव टाइम में कट हो जाएगा, रिमाइंडर इसका जीरो आया। That means ये टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन है, राइट। तो हम क्या लिख सकते हैं, this is terminating, terminating, right. ये किस टाइप का डेसिमल एक्सपेंशन है, टर्मिनेटिंग है, राइट स्टूडेंट्स। I hope ये वीडियो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा और पूरे पूरे जो सॉल्यूशन है वो आपको समझ में आया होगा। Thank you. Video पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.